नमस्ते गुरु जी, जय गुरु जी महाराज, जय गुरु जी साध संगत जी। Shukrana Guruji Maharaj the multilingual सेवादार टीम आप सबका स्वागत करती है। नरेंद्र ढांड अंकल जी की लिखी पुस्तक JEEVAN AUR MRITYU KE SWAMI से एक सत्संग हम लोग सुनेंगे। गुरु परिवार की तरफ से नरेंद्र ढांड अंकल और प्रतिभा भाटिया आंटी दोनों का स्वागत है। और मैं ज़्यादा समय ना लेते हुए प्रतिभा भाटिया आंटी से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ सेशन को इनिशिएट करें। Over to you Pratibha aunty. जय गुरु जी।
जय गुरु जी महाराज, जय गुरु जी संगत जी। हम बहुत भाग्यशाली हैं जो नरेंद्र ढांड अंकल गुरु जी के प्यारे हमारे बीच हैं, और ये अपने आप में मेरे लिए अत्यंत गर्व का विषय है कि मैं अपने गुरु की ढांड अंकल द्वारा लिखित पुस्तक में से सत्संग पढ़ रही हूँ। मैं गुरु जी को, मैं गुरु जी का बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ कि उन्होंने इस पुस्तक में लिखी सत्संग पढ़ने के लिए मेरा चयन किया और मुझ तुझको अपनाया। तो आइए हम इस पुस्तक में लिखे सत्संग पढ़ें। स्वप्न में शिवलिंग दर्शन।
जब जो तीन टमाटर डलते थे सब्जी में दो।
Over to you Narendra uncle.
Aunty आपकी कोई भी वॉइस ही बिल्कुल भी नहीं आई है, मुझे पता नहीं लगा कि हुआ क्या है। तो
मैं अंकल दोबारा बोलती हूँ। स्वप्न में शिवलिंग दर्शन।
हाँ प्लीज।
7 नवंबर 2011 में गुरुजी ने मेरे स्वप्न में दर्शन देकर मुझे एक शिवलिंग दिखाया। स्वप्न में ही मैं पहाड़ी पर छुट्टियाँ मनाने एक रिसोर्ट में जा रहा हूँ, जहाँ मैंने कई मनोहर जलप्रपात देखे। स्वप्न में ही कुछ चढ़ाई के बाद मैंने एक मंदिर देखा। मंदिर के निकट पहुँचते ही मंदिर के कपाट स्वतः ही खुल गए। मैंने मंदिर में अत्यंत ही अलौकिक व ज्योतिर्मय शिवलिंग के दर्शन किए। मंदिर बहुत ही पुराना एवं बिना सीमेंट लगाए छोटे पत्थरों से बना बन बना लगा रख, रहा था। दो फीट ऊँचे भव्य शिवलिंग के सामने अत्यंत ही मोहक व सुंदर गणेश जी की प्रतिमा थी। वहाँ कुछ भक्तजन घेरा डाले खड़े थे। उन्होंने कहा कि यहाँ कपड़ा जलाने की प्रथा है। मैंने जैसे ही कपड़ा जलाया तो कपड़े में से चकाचौंध करने वाली नीली रोशनी शिवलिंग की ओर गई। अगले ही क्षण सारा मंदिर उस प्रकाश से जगमगाने लगा। उस दिन सोमवार का प्रातःकाल था। मुझे पूर्ण विश्वास था कि गुरुजी ने शिवलिंग व गणेश जी के रूप में मुझे दर्शन दिए हैं। Over to you Narendra uncle.
हाँ जी आंटी जी, जय गुरु जी संगत जी। अ, आंटी ये है गुरु जी टाइम टू टाइम हमें बहुत कुछ दिखाते रहते हैं। जैसे अ, मैं अगर बोलूं कि मेरी वाइफ को जो अ, कुछ ऐसे शिवलिंग के दर्शन करवाए हुए जिनका अभी तक हमने कहीं सुना भी नहीं है। ये भी सेम ऐसा ही शिवलिंग था तो जिसके बारे में गुरु जी ने कभी हमें, मेरे ख्याल से मैंने कभी शिव पुराण में या बुक्स में नहीं पढ़ा, बट हाँ इतना है ड्रीम में गुरु जी मुझे कहीं अ, लेके गए हैं, हिमाचल के बीच में है। मैं बहुत अ, कच्ची पहाड़ी है, अपने कुछ फ्रेंड ऑफिस के फ्रेंड्स के साथ वहाँ पे चढ़ रहा हूँ। चलते चलते बारिश बहुत हो रही है, फिर भी ऐसे ना फिसलन बहुत ज्यादा हो रही है, चल फिर भी हम लोग चलते रहे, चलते चलते एक मंदिर आता है पुराना, बहुत पुराना मंदिर बना हुआ है। वो छोटे छोटे पत्थर के टुकड़ों से बना हुआ है, इसको हम कंक्रीट बोल देते हैं, छोटे छोटे उनसे बना हुआ है। तो जैसे ही हम अंदर जाते हैं, कोई ये नहीं है कोई सीमेंट लगा हुआ है या कुछ और है, उसमें कुछ भी नहीं है, कोई भी चीज से फिक्स नहीं है वो। जैसे ही अंदर जाते हैं, गणेश जी की जो मूर्ति बनी हुई है वो भी सेम छोटे छोटे पत्थर के टुकड़ों से बनी हुई, but so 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 beautiful, जिसका कोई बखान ही नहीं है, इतनी सुंदर बनी हुई है। सेम वहाँ पे फिर जब शिवलिंग है, शिवलिंग तकरीबन अ, दो फुट के आसपास शिवलिंग, बहुत ब्यूटीफुल शिवलिंग है, बहुत एंटिक शिवलिंग जिसको बोल देते हैं वो शिवलिंग है। तो जब मैं वहाँ पे बैठे माथा टेकने लगे, उनसे पूछा इसका महत्व क्या, हार्डली चार पाँच लोग होंगे वहाँ पे, कोई गाँव है, गाँव के पुजारी हैं। तो ही कि यहाँ इस शिवलिंग का एक डिफरेंट मीनिंग है, आप यहाँ पे कपड़ा जलाओ, एक जैसे ही कपड़ा जलाओगे आपको एक अलग नजारा यहाँ पे नजर आएगा। तो वहाँ पे प्रसाद ही कपड़े का चढ़ता है।
तो जैसे ही मैंने वो प्रसाद उस कपड़े को लेकर जलाया तो वहां से एक नीचे गिरती, उसके ड्रॉप गिर रहे हैं ऑयल के, तो वहां से एक नीली लाइट प्रोड्यूस होती है। वो नीली लाइट पूरी की पूरी शिवलिंग के आसपास ऑरा बना लेती है। तो उस ऑरा के अ, जैसी बनता है तो ब्लू कलर का एक ऑरा पूरे शिवलिंग के आसपास बनता है। तो ही से इस मंदिर की, इस शिवलिंग का यही खासियत है कि यहाँ पे अपने आप ही एक ऑरा क्रिएट होता है ब्लू कलर का। तो ये है गुरुजी। गुरुजी आपको कौन से दर्शन करवाते हैं, कहाँ के दर्शन करवाते हैं, हमें नहीं पता। लेकिन हम लोग आज की डेट में भी कुछ ऐसे शिवलिंग ढूंढ रहे हैं तो जिनके बारे में जैसे गुरुजी ने कभी वाइफ को ड्रीम दिखाया था कि मेरा पाँच हजार साल पुराना मंदिर उन्होंने वाइफ को दिखाया हुआ है, तो हम लोग ढूंढ रहे हैं, तो लेकिन अभी तक हमें नहीं मिला है। तो कभी ना कभी तो मिलवाएंगे, जब उन्होंने दिखाया है तो मिलवाएंगे भी जरूर, दिखाएंगे भी जरूर। तो जरूरी नहीं है कि हम वो इसी दुनिया में जाके दिखाते हैं, वो किस दुनिया में जाके दर्शन करवाते हैं वो हमें भी नहीं पता। जय गुरु जी आंटी जी।
जय गुरु जी। एक ही रात्रि में हम सबको गुरु जी द्वारा स्वप्न दर्शन। 23 अक्टूबर 2011 की रात्रि में मैंने गुरुजी के दर्शन किए। एम्पायर स्टेट में वे अपने आसन पर बैठे हुए थे। उन्होंने मुझे व डिम्पल को पास बुलाकर आशीर्वाद दिया। उनके चरण कमलों को अपने ओठों से छूकर मैंने उनसे जाने की आज्ञा मांगी। उनके चरण कमलों से निकलने वाले अमृत का भी मैंने रसपान किया। उसी रात्रि डिम्पल के स्वप्न में उसके पिताजी उससे मिलने आए। प्रसन्नतापूर्वक उन्होंने बताया कि वे गुरुजी के साथ ही रहते हैं, वह उनके साथ ही भोजन भी करते हैं। पिताजी ने यह भी बताया कि गुरुजी के रसोइये ने भोजन में ज्यादा घी डाल दिया था। गुरुजी ने उसे भविष्य में कम घी डालने के लिए कहा। डिम्पल ने अपने पिताजी से पूछा कि उन्होंने अपने लिए गुरुजी से लंबी आयु का वरदान क्यों नहीं मांगा। पिताजी ने उत्तर दिया कि वे स्वयं को बहुत भाग्यशाली और धन्य मानते हैं कि गुरुजी स्वयं उन्हें लेने आए। डिम्पल व अक्षय को गले लगाकर वे अलौकिक ज्योति में अंतर्ध्यान हो गए। और भी आश्चर्यजनक बात यह हुई कि उसी रात अक्षय को भी स्वप्न आया। स्वप्न में गुरुजी व डिम्पल के पिताजी मिलने आए और उन्होंने अक्षय से बातें की। गुरुजी ने अक्षय से कहा कि वह अपने नाना जी की चिंता ना करे, वे स्वयं उसके नाना जी को बहुत का बहुत ध्यान रखते हैं। फिर गुरुजी ने नाना जी, गुरुजी व नाना जी दोनों ने अक्षय को गले लगाकर आशीर्वाद दिया। गुरुजी ने अक्षय से कहा कि उन्हें ज्ञात है कि वह मंत्र जाप नहीं करता है। गुरुजी ने उसे नियमित रूप से मंत्र जाप व ध्यान लगाने का निर्देश दिया। इसके पश्चात गुरुजी अक्षय के नाना जी के साथ अदृश्य हो गए।
जागने पर अक्षय ने अपना स्वप्न सुनाया। उस दिन से उसने फिर से मंत्र जाप करना आरंभ कर दिया। यह निश्चित ही, यह निश्चित है कि यह कोई संयोग नहीं था। एक ही रात में गुरुजी हम तीनों के सपने में आए। गुरुजी चाहते थे इसलिए यह संभव हो सका। यह साधारण मनुष्य नहीं, केवल ईश्वर के लिए ही संभव है। अंकल, आप अपना सत्संग इलेबरेट करें और हमारे साथ शेयर।
हाँ जी। हाँ जी। अ, जब अ, मेरे फादर इन लॉ की डेथ हुई थी तो उनका अक्षय से बहुत ज़्यादा प्यार था और गुरुजी के तो क्लोज थे ही थे वो। तो कहते हैं ना, फिर भी नाना का नाना का ही होता है, जो बहुत याद करके रोता था उनको, मेरी वाइफ बहुत रोती थी। तो एक होता है कि फादर तो फादर ही होते हैं जितना मर्जी करो, और उसको नाना का होता है, अ, नाना से बहुत प्यार था। तो एक दिन अ, हम लोग सब बातें कर रहे थे, तो सुबह सो गए, सुबह साढ़े पाँच का टाइम होगा सबके लिए, एक था पाँच से साढ़े पाँच के टीम टाइम में मेरे को गुरुजी दिखाते हैं, गुरुजी बैठे हैं वहाँ एम्पायर स्टेट में आते हैं। तो मैंने आके गुरुजी को माथा टेका, मैं कहा गुरुजी आप बहुत दिन के बाद आज एम्पायर स्टेट आए। कहते हैं हाँ बहुत साल, बहुत साल, बहुत टाइम के बाद एम्पायर स्टेट आया हूँ आज मैं। तो मैं उनके चरण दबा रहा हूँ, डिम्पल भी बैठी है वो भी उनके चरण दबा रही है। तो गुरु से बहुत सारी बातें कर रहे हैं गुरु जी, तो संगत की बातें कर रहे हैं बहुत सारी। तो इमीडिएटली अक्षय का जब मेरे से बातें करते मेरा ड्रीम खत्म हो गया। तो मुझे गुरु जी जाते जाते बोला कि टेंशन ना लिया कर मैं बैठा वहाँ, तो टेंशन ना लिया कर मैं बैठा हूँ। तो ठीक है, तो मेरा ड्रीम यहाँ पे खत्म हो गया। तो उसके बाद वाइफ के ड्रीम चलता है सेम टाइम पे कि ये अ, हम लोग अब अपने अ, मायके के, के घर पे खड़ी है, गुरुजी आते हैं और उसके फादर आते हैं, दोनों आते हैं और अक्षय भी साथ ही खड़ा है, मैं भी वहीं पे हूँ। तो इसके फादर डिम्पल को बोलते हैं, डिम्पल तू रोया ना कर, मुझे याद करके ना रोया ना कर कि मेरी डेथ हो गई है। कहते मैं बहुत, तो इसने बोला कि आप गुरुजी को बोल देते ना कि गुरुजी आप अ, मेरे को ना लेके जाओ, थोड़ा टाइम और दे दो। कहते वो टाइम मेरे लिए बहुत अच्छा था क्योंकि गुरुजी मुझे खुद लेने के लिए उस समय वहाँ पे आए हुए थे और ये मौका मुझे शायद आगे ना मिलता कि गुरुजी मुझे दोबारा लेने आते या ना लेने आते। तो फिर उन्होंने वहाँ पे ऊपर जहाँ पे गुरुजी रहते ही से कि मैं गुरुजी के साथ ही रहता हूँ और हर वक्त गुरुजी को खाना परोसता हूँ, यानी कि सुबह और शाम का, जैसे जब जहाँ जहाँ गुरु जाते हैं गुरुजी मुझे साथ लेके जाते हैं। तो कहते हैं गुरुजी हर एक चीज़ का वहाँ पे भी बहुत ध्यान रखते हैं। जैसे रसोई ने थोड़ा सा घी डाल दिया तो उन्होंने बोला इतना क्यों नहीं पाई हुंदा, घी कम डालते हैं। तो उनसे बहुत सारी बातें बताई कि ऊपर कैसे सच सत्संग कैसे होते हैं सचखंड में वगैरह वगैरह। तो वही से कि आज के बाद रोया ना करो तुम बिल्कुल भी, जैसे ही रोते हो ना तो फिर मुझे तकलीफ होती है, जब मैं मेरे को तकलीफ होती है तो गुरुजी उससे भी ज्यादा तकलीफ में आ जाते हैं, क्योंकि मुझे तुम लोगों से मिलने के लिए उनसे पूछ के आना पड़ता है, तो गुरुजी मुझे नहीं आने देते। तो गुरुजी ये बोलते हैं कि अगर तू चला जाएगा, मास्टर जी बोलते थे गुरुजी उनको कि मास्टर जी अगर आप जाओगे तो मेरे खाने का ध्यान पीछे कौन रखेगा। तो सेम टाइम पे अक्षय को ड्रीम दिखाते हैं, हम तीनों खड़े हुए हैं। तो नाना इस नाना जी इसके अक्षय को गले लगा के बहुत मिलते हैं। गुरुजी, गुरुजी अक्षय को बोलते हैं, अक्षय नाने ਨੂੰ ज़्यादा ज़्यादा नहीं याद करीदा हुंदा, नाना तेरा नाना मेरे को ही है, तो इनकी टेंशन ना ले, इनको याद ना किया कर। जब तुम सब लोग रोते हो ना तो मेरे को भी उतनी तकलीफ होती है जितनी तुम्हारे नाना को होती है, तो इसलिए इनको ना याद किया कर। और फिर गुरुजी ने उसको बोला तू पाठ नहीं करता हैगा, तू पाठ करया कर, तेरा पाठ करना बहुत जरूरी है। तो सेम टाइम सेम ड्रीम सा पाँच से साढ़े पाँच के बजे के बीच में हम तीनों को गुरुजी ने डिफरेंट डिफरेंट रूप में दर्शन दिए। तो वही है ना, वो टाइमिंग गुरुजी डिसाइड करते हैं। कहते हैं ना ये अगर गुरुजी कई बार कई बार हमारे घर पे प्रॉब्लम होती है, हम लोग बोलते हैं नहीं नहीं गुरुजी अब इसकी छोटी एज थी, इसकी बड़ी एज थी, इसको क्यों हुआ, इसके साथ ऐसा क्यों हुआ, लेकिन गुरुजी को मालूम है वो वक्त उसके लिए कितना अच्छा था। क्योंकि मेरे को याद है एक बार कोई सोल थी जिनको गुरुजी ने मुक-, मुक्ति दी थी उस समय अपने टाइम पे। तो जब, अ, उनको रात को बीमार वो बुखार हुआ, उनको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया उन, उसको, तो गुरुजी तकरीबन दस साढ़े दस बजे लंगर अपना पैक करवा के हॉस्पिटल चले गए थे उनके पास बैठने के लिए, उस लड़के के पास, सनी नाम था उसका। वो सारी रात गुरुजी वहीं बैठे रहे। साढ़े चार पांच बजे गुरुजी हॉस्पिटल से आए थे उसके पास, और सारी रात गुरुजी उसकी बाजू पकड़ के बैठे हुए थे, जो मेरे को बताया गया। सारी रात गुरुजी साढ़े चार पांच बजे गुरुजी वहां हॉस्पिटल से वापस आए हैं। तो उसके बाद फिर उसके बाद ये चीज मुझे पूरी गुरुजी ने बताई, बताई थी। उसके बाद फिर जब गुरुजी आए उसके आधा घंटा बाद उसकी डेथ हो गई। तो फिर कभी उनके कहते हैं ना पेरेंट्स को भी होता है कि नहीं नहीं गुरुजी हमारा बच्चा चला गया, क्यों गया, अट्ठाईस से तीस साल का था वो। तो फिर गुरुजी एक दिन बैठे, तब गुरुजी ने मुझे बताया था, कहते नरेंद्र मैंने बहुत वापस करने की कोशिश की सन्नी को, सन्नी वापस आ जा, लेकिन वो माना नहीं। कहते क्यों? उस वक्त मेरे पीछे गुरु नानक और शिव दोनों खड़े थे, हम तीनों ही तो जोत हैं, एक ही तो जोत है हम तीनों की, हम तीनों उसको लेने के लिए आए थे। वो कहते आज अगर मुझे ये मौका मैंने छोड़ दिया ना, गुरु नानक जी भी खड़े हैं, शिव जी भी खड़े हैं, और गुरु जी आप तो खुद खड़े हो, आप तीनों ही तो मुझे मुक्ति दे सकते हो, और ये मौका मेरी द्वारा लाइफ में आएगा कि नहीं आएगा, इसलिए मुझे इस लाइफ में, ह्यूमन लाइफ में रहना ही नहीं है। तो गुरु जी आपको किस वक्त क्या ब्लेस करते हैं, कहते हैं ना आज हमें वो कोई मुक्ति देते हैं या कुछ और देते हैं, हमें नहीं मालूम कि आगे जाके क्या प्रॉब्लम होने वाली है। कई बार हम लोग गुरु जी से फोर्सफुली चीजें मांगते हैं अपनी फैमिली की, फैमिली के लिए, फादर के लिए, बच्चे, बाकी चीजों के लिए कि ये बीमार है इसको ठीक कर दो, कोई ऐसी कईयों को कैंसर होता है तो, लेकिन वहां पे फिर गुरु यही समझाते हैं मुझे मालूम है क्या करना है क्या नहीं मरना करना। कई बार मुझे जबरदस्ती भी करनी पड़ती है जब आप लोग नहीं मानते तो आपके कहने के हिसाब से मुझे चलना पड़ता है। कहते हैं अगर मैं किसी की लाइफ ही दे दूं और वो बेड के ऊपर ही पड़ा रहे तो फिर फायदा भी क्या है उस चीज का। तो गुरु पे विश्वास रखना बहुत जरूरी है। तो गुरु जी जो करते हैं हमारे भले के लिए करते हैं, बस वहां पे ट्रस्ट ही है और कुछ नहीं। जय गुरु जी आंटी जी।
जय गुरु जी अंकल। अंकल अ, एक छोटी सी अ, मैं भी एक छोटा सा एक चीज सत्संग सा शेयर करना चाहती हूँ।
हाँ जी आंटी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, आंटी।
मेरा भी अंकल एक डॉग था। तो अ, मतलब हम उसे बहुत प्यार करते थे, एक, एक फैमिली मेंबर की तरह था। तो उसकी भी जब डेथ हो गई तो मैंने भी गुरुजी से बहुत क्वेश्चंस पूछे कि ऐसे क्यों किया आपने ये वो। और मैं बिल्कुल भी गुरुजी से मतलब मैंने एकदम उनसे बात करनी छोड़ दी। और बात भी क्या, मतलब मैं उन्हें बुरा भला बोलने लग पड़ी कि मैंने तो एक इंसान से प्यार किया, मतलब एक इंसान को भगवान माना, तो आप भगवान नहीं हो। लेकिन अ, एक दिन मैं मम्मी के साथ सत्संग में गई तो वहाँ पे एक शब्द आया कि अ, मनुखा इंसान ने तेरे को इतनी सारी चीजें दी हैं, तो अगर तेरे को कोई सुरमा भी देता है तो तू उसका शुक्राना करता है। तो भगवान ने तो तेरे को इतनी सारी चीजें दी हैं, तो अगर वो तेरे से एक भी चीज ले ले कोई, तो क्या तू अ, मतलब तू कैसे रहेगा यहाँ पे? तो वो उसने तेरे को इतनी सारी चीजें दी हैं तो उसका शुक्राना कर। तो अ, अगर तू उसका शुक्राना नहीं कर रहा तो एक मजदूर जो होता है वो अपनी मजदूरी के बदले में शाम को भगवान से अ, मजदूरी के बदले में शाम को अपने मालिक से पैसे माँगता है कि मैंने मजदूरी की है तो आप मेरे को पैसा दो। तो अगर तूने उस प्रेयर के जो भगवान से प्रार्थना कर रही है तू, उसके बदले में अगर तूने भगवान से कुछ मांगा तो फिर तेरे और मजदूर में क्या फर्क रहा? तो वही कहते थे गुरुजी कि बस मेरे को मानो और मांगो नहीं मुझसे कुछ।
बिल्कुल आंटी, बिल्कुल।
गुरुजी की छत्र छाया में हम कभी भी अकेले नहीं हैं। फरवरी सन 2012 में डिम्पल व मैं कुछ दिनों के लिए लुधियाना गए। काम से केवल एक हफ्ते का ही अवकाश था। नौकरी पर लौटने से पहले मैंने डिम्पल को वहाँ और ज्यादा रहने को कहा। जैसे ही मैं घर से निकला, गुरुजी के आशीर्वाद से मुझे अंतर्भास हुआ कि गुरुजी डिम्पल को दर्शन देंगे। लुधियाना पहुँचते ही डिम्पल ने फोन पर मुझे बताया कि मेरा पूर्वाभास वास्तव में सत्य हुआ। एक बार डिम्पल घर अकेली थी। उसे लगा कि उसे मूर्छा आ गई है तथा एक महिला और बच्चा उसे कसकर पकड़े हुए हैं। डिम्पल सहायता के लिए गुरुजी को पुकारने लगी। डिम्पल ने उस महिला और बच्चे को दूसरी मंजिल से फेंकने की चेष्टा भी की। उन दोनों ने फिर वापस आने का प्रयत्न किया, पर डिम्पल पहली मंजिल पर रहने वाले भक्त के घर चली गई। उसी क्षण द्वार की घंटी बजती है। डिम्पल के द्वार खोलने पर वहाँ गुरुजी को खड़ा देखती है। डिम्पल गुरुजी के गले लग जाती है।
गुरुजी उसे सांत्वना देते हुए कहते हैं, जब तक उसके पति वहां नहीं हैं गुरुजी वहीं रहेंगे। उसे अकेले होने के कारण डरने की आवश्यकता नहीं है। गुरुजी हर क्षण अपने भक्तों के साथ हैं। उनके होते हुए हम कभी भी अकेले नहीं हैं। Over to you uncle.
हाँ जी। कहते हैं ना, हम लोग कई बार सोचते हैं कि गुरुजी हमारे साथ हैं, हमें दर्शन नहीं देते, तो गुरुजी ने चोला छोड़ दिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। गुरुजी तो हर पल हमारे साथ हैं। तो गुरुजी बोलते थे, कमले ਤੁਹਾਡੇ को ਅੱਖਾਂ नहीं हैगियां, मैं तो कहीं गया ही नहीं। तो हम लोग अ, ऐसे ही लुधियाना ऑफिशियल टूर पे दोनों गए थे, तो ये ज़्यादा ट्रैवलिंग नहीं कर सकती थी, इसको टायर्डनेस ज़्यादा हो जाती है। तो फिर मुझे पंद्रह दिन के बाद वापस लुधियाना जाना था, तो मैंने इसको मना किया तू कि तू रहने दे क्योंकि तू थक जाएगी। तो मैं खुद होके आता हूँ, दो दिन का टूर है। कहती नहीं तीन दिन का टूर है। कहते ठीक है आप अकेले होके आ जाओ। तो मुझे I S B T Delhi से अ, वोल्वो लेनी थी, पाँच बजे की वॉल्वो थी और साढ़े दस मुझे ऑफिस पहुंचना था। तो मैं वॉल्वो में बैठा। अभी मैं जब रास्ते में जा रहा था कार पे अपने रेजिडेंस से, तो ये इंडिया गेट नहीं, अपना लाल किले की बैक साइड से जो जाते हैं, मैं बैठे बैठे सोच रहा हूँ आज डिम्पल को ड्रीम आएगा गुरुजी का और गुरुजी उसको दर्शन देंगे। ये मेरा अपना थॉट चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं। थॉट भी अगर गुरुजी चाहेंगे ना तब आपको थॉट आता है। कई बार कई लोग बोलते हैं कि आप गुरुजी को बहुत याद करते हो इसलिए आपको गुरुजी के सपन आते हैं कि ड्रीम में आते हैं। ऐसा नहीं है, जब तक गुरुजी ना चाहें वो आपके ड्रीम में भी नहीं आ सकते, वो आपको दर्शन भी नहीं देंगे। तो मैं अपना सोचा और मैंने बस ली और सो गया। तकरीबन दस बजे मुझे, अ, दस बजे के आसपास डिम्पल का फोन आया। मैं खन्ना के पास था। तो जैसे ही इसका फोन आया, मैंने फोन उठा के सबसे पहले यही पूछा, डिम्पल गुरुजी के दर्शन हुए कि नहीं हुए? तो इसका यही आंसर, आपको कैसे पता कि गुरुजी ने आज मुझे दर्शन दिए? मैं कहा हाँ या ना पहले ये बता। कहती नहीं, हाँ हाँ मुझे गुरुजी के दर्शन हुए। जब आप गए थे घर से उसके आधे पौने घंटे बाद ना मैं सो रही थी ना मैं जाग रही थी। तो मैं क्या देखती हूँ, एक लेडीज और एक बच्चा आता है, जिसको हम सोल बोल देते हैं कई बार, कि हम गोस्ट बोल देते हैं, सोल्स बोल देते हैं। वो सोल आती हैं, वो सोल मुझे पकड़ने की कोशिश करती हैं। तो मैं उन दोनों को उठा के, हम सेकंड फ्लोर पे सरिता विहार रहते थे, सरिता विहार के सेकंड फ्लोर से नीचे फेंकती हूँ, वो फिर आ जाते हैं दोनों। जैसे ही उनको उठा के फिर फेंकती है तो ये डर जाती है कि मैं नीचे, हमारी फर्स्ट फ्लोर पे एक संगत की आंटी रहते थे, कि मैं उनके घर पे जाती हूँ। तो जैसी ये अभी उठ भी नहीं रही है तो नींद में ही देखती जाके देखती है डोर बेल बजती है, तो डोर बेल इसने भाग के जाके गेट खोला। तो गेट खोला, बाहर गुरुजी खड़े हैं, ट्राउजर पहनी हुई, टी शर्ट पहनी हुई, स्पोर्ट शू गुरुजी ने पहने हुए हैं और बाहर गुरुजी खड़े हैं। ये भाग के जाके गुरुजी को हग करती है, जफ्फी डालती है, जस्ट लाइक ए फादर। तो ये गुरुजी अंदर मैं नहीं जाऊंगी, अंदर तो ऐसे ऐसे कोई वो दो एक बच्चा और मदर है जो मुझे परेशान करते हैं। तो गुरुजी ऐसे लगे ना, कमली मैं आ गया, जित्थे मैं हुन्ना ना उत्थे कुछ भी नहीं हुंदा, कोई टेंशन ना ले, मुझे मालूम है। हम लोग बोलते हैं कि हम लोग अगर ट्रैवल भी करते हैं तो गुरुजी हमारी पूरी फैमिली का पीछे ध्यान रखते हैं, बस सिर्फ आपको विश्वास की जरूरत है। तो, तो गुरुजी ने डिम्पल को बोला, डिम्पल मुझे मालूम है नरेंद्र तीन दिन के लिए लुधियाना गया, टेंशन ना ले, मैं तेरे ना रुकूंगा, तो तीन दिन के लिए मैं तेरे घर पे ही रुकूंगा। तो गुरुजी जाते हैं और अब हम लेके उस समय मेरे ख्याल के सर्दियों के दिन थे, गुरुजी हमारे बेडरूम पे जाते हैं और हमारे बेड में जाके हमारा ब्लैंकेट ओढ़ के वहीं पे सो जाते हैं। चल तू भी रेस्ट कर ला, मैं भी रेस्ट करता हूँ। कहना मैं तीन दिन रहूंगा जब तक नरेंद्र नहीं आता। तो गुरु जी तो हमेशा हमारे अंग संग है, वो पूर्ण परमात्मा है, हमें वो कहने की जरूरत नहीं है। वो गुरु थे, वो गुरु हैं, वो तो सृष्टि के मालिक हैं, वो हर वक्त अपनी संगत के साथ है। डजेंट मैटर कि वो पुरानी संगत है, वो नई संगत है, हम लोग सोच लेते हैं, वो हर एक संगत के अंग संग है, बस उनको महसूस करने की जरूरत नहीं। He always is, where is God, God is there. भगवान यहाँ बसता है, भगवान और कहीं नहीं है। भगवान को याद करके देखो, सच्चे मन से याद करके देखो, आपको हर एक चीज का आंसर मिलेगा और अपने साथ आप उनको फील करो। जय गुरु जी आंटी।
जय गुरु जी। महाशिवरात्रि आशीर्वाद। सन 2012 की महाशिवरात्रि की पूर्व रात्रि डिम्पल ने एक और गुरु जी का स्वप्न देखा और उन्होंने डिम्पल को अपनी चरण सेवा देकर उसका कल्याण कर दिया। डिम्पल बहुत प्रसन्न थी कि स्वयं महाशिव ने उसे इस सेवा का अवसर दिया है। उसी दिन ऑस्ट्रेलिया से एक भक्त शिवरात्रि का उत्सव मनाने वहां आया हुआ था। उसी रात्रि उसे वापस लौटना था। डिम्पल ने उसे दो मिठाई के डिब्बे ले जाने के लिए दिए। अधिक सामान होने के कारण उस भक्त ने मिठाई ले जाने से इनकार कर दिया। हमने उसे भरोसा दिलाया कि यह गुरुजी का प्रसाद है और गुरुजी ही अपनी कृपा से अतिरिक्त शुल्क दिए बिना ही ले जाने देंगे। अंततः वे सज्जन दो डिब्बे मिठाई के ले जाने के लिए मान गए। उनका सामान निर्धारित वजन से अधिक था, परंतु गुरुजी के आशीर्वाद से उन्हें अतिरिक्त शुल्क नहीं देना पड़ा। बिना किसी बाधा के प्रसाद उनके घर पहुंच गया। गुरुजी हर क्षण हमारे साथ होते हैं और उनका महिमा युक्त आशीर्वाद हर कदम पर हमारे साथ होता है। हमें उनके अलौकिक प्रभुत्व पर अगाध विश्वास होना चाहिए। किसी भी तरह का कोई प्रश्न किए बिना उनकी हर आज्ञा का पालन करते हुए संपूर्ण समर्पण करना चाहिए। नरेंद्र अंकल, आप कृपया गुरु जी के अलौकिक प्रभुत्व पर प्रकाश डालें।
बिल्कुल आंटी जी, वही मैंने आंटी आपको बोला, वहां पे अ, गुरु पे विश्वास बहुत जरूरी है। अगर गुरु जी पे विश्वास है तो आपके पास सब कुछ है, आप उनको हर वक्त महसूस करेंगे। जब वो शिवरात्रि का फंक्शन हुआ, ऑस्ट्रेलिया से आए हुए थे, तो हमने उनको प्रसाद दिया एम्पायर स्टेट से कि आप प्रसाद ले जाओ। तो उन्होंने नहीं नहीं बोला, नहीं नहीं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में वो हर एक चीज़ चेक करते हैं, मिठाई भी चेक करते हैं अगर इंडिया से कोई चीज़ आती है तो बाकी चीज़ें भी चेक करते हैं, और वो वहीं पे एयरपोर्ट पे ही रोक देंगे उसको। अगर आपने अ, नहीं बताया उनको पहले, तो फिर वो वहीं पे उठा के बाहर फेंक देंगे और हम प्रसाद का निरादर नहीं करना चाहते। तो डिम्पल हंसने लगी, गुरु जी का प्रसाद है, गुरु जी अपने आप उस प्रसाद को ले जाएंगे, आप टेंशन ना लो। लेकिन उनके पास वेट भी बहुत ज़्यादा था, उन्होंने बोला कि भाभी दो डिब्बे ले जाने भी हमारे लिए मुश्किल हो जाएंगे, आप थोड़ा सा डिब्बी में डाल के दे दो। डिम्पल कहती है आप कोई बात नहीं है, प्रसाद ले जाओ, गुरु जी प्रसाद ले जाएंगे, अगर नहीं प्रसाद होगा ना तो आप बिन में डाल देना, कोई बात नहीं है, वो देख लेंगे गुरु जी ये अपने प्रसाद को कभी डस्टबिन में भी डलने नहीं देंगे वो। तो जैसे वो लेके गए प्रसाद, जैसे वो एयरपोर्ट पे सिडनी पे मेलबोर्न उतरे तो उन्होंने चेकिंग कराई, उन्होंने उसकी इमीडिएटली तबीयत खराब हो गई उस लड़की की। तो पूरी टीम ने उनका इतनी तबीयत खराब होगी कि जिनके इमरजेंसी में उनको वहीं पर डॉक्टर बुलाना पड़ा और उनका एक भी सामान चेक नहीं होने दिया गुरु जी। उनके साथ चाहे वो मिठाई थी, चाहे वो यहाँ से अचार लेके गए थे। कहते हैं ना गुरु जी जब चाहेंगे तो आपका सब कुछ क्लियर हो जाता है, बिना उसके क्लियर नहीं होता, क्योंकि ये हमारे साथ भी हुआ था। तो तो जैसे ही हम लोग गए तो गुरु जी के शूज लेके गए थे हम लोग, तो ऐसे उनको दिखाया, ही से बड़े दिस गुरु जी इसे फुल ऑफ फ्रेगनेंस, नहीं इसे इसकी ये फ्रेगनेंस कहाँ से आ रही है, where is the fragrance from coming. तो इतनी ज्यादा वो डिवाइन फ्रेगनेंस है गुरु जी की उनके शूज में से, तो वो जिनको उन्होंने ब्लेस करना है वो उनको अपने आप ही ब्लेस कर देते हैं। वो मिठाई का तो एक बहाना था, उनको गुरु जी ने अपनी प्रेजेंस दिखानी थी कि हाँ मैं यहाँ पे बैठा हूँ, तू मेरे पे विश्वास तो करके चल, मेरा प्रसाद जा रहा है। तो गुरु पे विश्वास बहुत जरूरी है और यहाँ पे कुछ नहीं है। तो गुरु जी के जैसे वर्ड वचन होते थे ना, जितना गुड़ पा डालोगे उतना ही तो मीठा होगा, जितना आप गुरु से प्यार करोगे गुरु भी आपको उतना ही प्यार करेगा। जय गुरु जी आंटी जी।
जय गुरु जी अंकल। तो अ, अंत में मैं कहूंगी कि पायो जी मैंने गुरु रतन धन पायो, पायो जी मैंने गुरु रतन धन पायो, वस्तु अमोलिक दी मेरे सतगुरु, वस्तु अमोलिक दी मेरे सतगुरु, कृपा कर अपनायो, पायो जी मैंने गुरु रतन धन पायो। Shukrana Guruji, Shukrana Narendra uncle, Vasan uncle and multilingual team. Shukrana.
जय गुरु जी महाराज। बहुत ही प्यारे प्यारे सत्संग हम सबने सुने हैं। आपने बहुत अच्छा पढ़ा Pratibha Bhatia aunty. Dhand uncle गुरु परिवार की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आशीर्वाद। महाराज की कृपा, महाराज की कृपा हम सब पर बनी रहे।
अंकल thank you आपको अंकल।
और इसी के साथ ही अब हम सब महाराज से आज्ञा लेंगे।